हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पे एक अपडेट जो है मैं पहले ही आपको दे चुका हूँ HPU RUSA new batch की DATESHEET के बारे में। और अभी जो है ये अपलोड करने जा रहा हूँ हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो OLD BATCH है रूसा का OLD BATCH है, उससे उसकी DATESHEET जो है ये मैं यहाँ पे अपलोड करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों इसका भी यही कारण है कि यहाँ पे मॉडिफिकेशन जो है चेंजेस जो हैं किए गए हैं इस DATESHEET में, HPU RUSA OLD BATCH वाली DATESHEET में, due to assembly elections classes for further necessary action. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे assembly ELECTION के कारण जो है ये चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं इस DATESHEET में। HPU RUSA OLD BATCH की ये वाली DATESHEET यहाँ पे रहने वाली है दोस्तों। ठीक है, तो कुछ जो पेपर हैं वही चेंज किए हैं, बाकी DATESHEET है आपकी वही रहेगी। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे B A, B S C, B com तीनों जो स्ट्रीम है, फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर, तीनों सेमेस्टर्स की DATESHEET यहाँ पे चेंज की गई है। तो आप देख लीजिए किसका किसका यहाँ पे चेंज है। तो फर्स्ट सेमेस्टर का ये है कंप्यूटर साइंस का कोर्स नंबर यहाँ पे B S C C S C zero one zero one और मेजर माइनर आप देख लेना। टाइटल ऑफ द कोर्स जो है कंप्यूटर फंडामेंटल्स यहाँ पे रहने वाला है। पहले जो इसकी डेट थी वो थी 24 अक्टूबर शाम के टाइम में, और अभी जो है आपका एग्ज़ाम रहेगा, अभी जो आपका एग्ज़ाम होगा कंप्यूटर साइंस का ये होगा आपका 26 नवंबर शाम के टाइम। ठीक है दोस्तों, 26 नवंबर को अभी जो है ये DATESHEET न्यू डेट जो है चेंज कर दी गई है 26 नवंबर को। तो 26 नवंबर को आपका एग्ज़ाम रहेगा। नेक्स्ट बात करें थर्ड सेमेस्टर की, तो थर्ड सेमेस्टर में आपका है इकोनॉमिक्स। ठीक है, टाइटल ऑफ द कोर्स की बात करें तो मैक, मैक्रो इकोनॉमिक्स 1, पहले की डेट थी 22 अक्टूबर सुबह के टाइम में आपका एग्ज़ाम था, और अब जो है आपका एग्ज़ाम होगा 25 नवंबर सुबह के टाइम में। ठीक है, 25 नवंबर को आपका जो है एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट बात कर लें जियोलॉजी की, तो स्ट्रक्चरल जियोलॉजी 24/10 को आपका एग्ज़ाम था। ठीक है, 24 अक्टूबर को सुबह के टाइम में, बट अभी जो है इसे चेंज कर दिया गया है 25 नवंबर को। ठीक है, 25, यहाँ पे इसकी डेट नहीं दी गई है, जियोलॉजी वाले की डेट यहाँ पे नहीं दी गई है, तो अभी यहाँ पे थोड़ी सी, क्योंकि यहाँ पे दिख नहीं रहा है। जियोलॉजी, जीएमसी, पेंटिंग, जियोग्राफी, पेंटिंग तक तो यहाँ पे एग्जिस्टिंग डेट यहाँ पे बताई गई है, बट न्यू डेट यहाँ पे नहीं बताई गई है। तो इसका भी मुझे लगता है 25/11 को ही होगा। ठीक है, 25 नवंबर को, और आप कंफर्म कर लेना एक बार। ठीक है, एचपीयू से आप कंफर्म कर सकते हो ये जो एग्ज़ाम्स हैं जियोलॉजी, जीएमसी, पेंटिंग, जियोग्राफी का, क्योंकि यहाँ पे डेट नहीं दी गई है आगे। ठीक है, एग्जिस्टिंग डेट तो इसकी बताई गई है, बट न्यू डेट इसकी नहीं बताई गई है यहाँ पे।
या तो यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक इनसे हो गई है, पच्चीस ग्यारह को होगा शायद, ठीक है। और इन सभी का जो जीएमसी है, पेंटिंग, जियोग्राफी, इन सभी का जो है चौबीस दस को होना था, बट अभी न्यू डेट इन्होंने अपलोड यहाँ पे नहीं की है, तो आप एचपीयू से कंफर्म कर लेना इन जो सब्जेक्ट है ये जियोलॉजी, जेएमसी और पेंटिंग का, ठीक है, एचपीयू से कंफर्म आप कर लेना ज़रूर। आगे बात करें जियोग्राफी की, तो पहले जो था आपका एग्ज़ाम होना था चौबीस अक्टूबर को सुबह के टाइम में, बट अभी जो है अभी होगा पच्चीस नवंबर सुबह के टाइम में, ठीक है दोस्तों। बायोटेक्नोलॉजी का आपका एग्ज़ाम जो था, टाइटल ऑफ द कोर्स रहेगा fundamentals of immunology, concepts in immunology, चौबीस अक्टूबर को था शाम के टाइम में, बट अभी जो है आपका एग्ज़ाम होगा छब्बीस नवंबर को शाम सुबह के टाइम में, ठीक है, आप देख सकते हो। आगे बात करें home science BA BSc, आप देख सकते हो कोर्स नंबर क्या रहेगा। टाइटल ऑफ द कोर्स की बात करें तो fundament foundations of human development, ठीक है, पहले था चौबीस अक्टूबर को शाम के टाइम में, अभी रहेगा छब्बीस नवंबर को आपका जो है एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है, छब्बीस नवंबर को सुबह के टाइम में आपका जो है एग्ज़ाम रहेगा नौ से बारह के बीच में। आगे बात करें इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स जो है आप कोर्स नंबर देख लो, कोड देख लेना, और टाइटल ऑफ द कोर्स है स्टैटिस्टिकल मेथड्स टू। पहले आपका एग्ज़ाम था छः नवंबर को सुबह के टाइम में नौ से बारह, बट अभी जो है इसकी डेट जो है चेंज कर दी गई है और अब जो है आपका एग्ज़ाम होगा इकोनॉमिक्स का ये होगा सत्ताईस ग्यारह, यानी कि सत्ताईस नवंबर को सुबह के टाइम में आपका ये एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट बात करें कंप्यूटर साइंस आईटी, ठीक है, title of the course programming in C, code आप यहाँ पे चेक कर लेना अपना कोर्स नंबर के नीचे जो है आपके कोड लिखे हुए हैं। पहले की डेट थी आठ नवंबर शाम के टाइम को आपका एग्ज़ाम होना था, बट अभी जो है न्यू डेट इसकी हो गई है सत्ताईस नवंबर शाम के टाइम ही आपका जो एग्ज़ाम रहेगा, बट बस यहाँ पे डेट जो है चेंज कर दी गई है, पहले थी आठ नवंबर, अभी हो गई है सत्ताईस नवंबर। और नेक्स्ट बात करें फिफ्थ सेमेस्टर की, तो फिफ्थ सेमेस्टर की है geology, Himalayan geology and geotectonic, ठीक है, title title of the course fifth semester की DATESHEET है। एग्जिस्टिंग डेट पहले की डेट थी चौबीस दस सुबह के टाइम आपका एग्जाम था चौबीस अक्टूबर को, बट अभी जो है अभी जो आपका एग्ज़ाम होगा वो होगा तेईस नवंबर को सुबह के टाइम में, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पे, हाँ, इन सभी का जो है आप देख लीजिए, यहाँ पे फिजिक्स का चेंज हुआ है, मैथमेटिक्स कम्प्लेक्स एनालिसिस का चेंज हुआ है आपका एग्ज़ाम, ठीक है दोस्तों। Botany, geology, computer science, physics, biotechnology, BCom, तो इन सभी का तो यहाँ पे बता भी देता हूँ। Title of the course botany का है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, जूलॉजी का है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, ठीक है। जीएमसी का भी चेंज हुआ है, मास मीडिया रिसर्च, मैथमेटिक्स का है कम्प्लेक्स एनालिसिस, कंप्यूटर साइंस का है object oriented programming with C plus plus, physics का है सॉलिड स्टेट फिजिक्स, बायोटेक्नोलॉजी है का है एंजाइम टेक्नोलॉजी और बीकॉम का है फंडामेंटल्स ऑफ इंटरप्रेनरशिप डेवलपमेंट। तो इन सभी का जो है ये आपको यहाँ पे देख सकते हो, इन सभी का एग्ज़ाम होना था पहले 24 अक्टूबर को सुबह के टाइम में, बट अभी जो है इन सभी जो ये हैं जियोलॉजी से लेकर बीकॉम तक, ठीक है, जियोलॉजी से लेकर बीकॉम तक इन सभी का एग्ज़ाम अब होगा 23 नवंबर को सुबह के टाइम में, ठीक है दोस्तों। सुबह के टाइम में अभी आपका एग्ज़ाम होगा इन सभी का। मैथमेटिक्स, ठीक है, ये मेजर सब्जेक्ट है, मेजर मैथमेटिक्स वालों का अभी जो है एग्ज़ाम होगा 23 नवंबर को सुबह के टाइम में। और यहाँ पे फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स का भी मेजर है, तो सॉलिड स्टेट फिजिक्स का भी एग्ज़ाम आपका 23 नवंबर को होगा। आगे बात करें संस्कृत मेजर यहाँ पे चेंज है, ठीक है, कोर्स अपना देख, कोर्स नंबर देख लेना, 24 अक्टूबर को था पहले शाम के टाइम में, बट अभी जो है इसे बदल कर कर दिया गया है 23 नवंबर शाम के टाइम, ठीक है। इंग्लिश का भी चेंज है, इंग्लिश है major studying in canon fiction one, ये भी आपका 24 अक्टूबर को था, अभी इसे चेंज करके 23 नवंबर कर दिया गया है शाम के टाइम, ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट देखें हिस्ट्री, हिस्ट्री का भी आपका चेंज है, मेजर हिस्ट्री है और वुमेन इन इंडियन हिस्ट्री, ठीक है, ये भी आपका 24/10 को था, अभी होगा 23 नवंबर को शाम के टाइम में। तो आप ये DATESHEET ज़रूर देख लेना और सभी अपने फ्रेंड्स को सेंड कर देना, क्योंकि ये सभी OLD BATCH वालों का है, ये जो DATESHEET अभी बता रहा हूँ फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर का। तो यहाँ पे मैथमेटिक्स का भी चेंज हुआ है, फिजिक्स का भी चेंज हुआ है, बोटनी का भी चेंज हुआ है, जूलॉजी का भी चेंज हुआ है दोस्तों, बीकॉम का भी सभी जो है यहाँ पे चेंजेस हैं। तो आप अपने फ्रेंड्स तक इसे पहुँचा देना, उनकी थोड़ी सी हेल्प कर देना ताकि उनको भी पता चल सके, क्योंकि वो सोच रहे होंगे कि अभी जो है फाइनल DATESHEET तो उन्होंने अपलोड कर दी थी यूनिवर्सिटी की तरफ से, बट अभी जो है इन्होंने ये थोड़ी सी चेंजेस जो है, मॉडिफिकेशन जो है की हैं ASSEMBLY ELECTION की वजह से, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी ने एक काम ज़रूर करना है कि इस वीडियो को और जो न्यू बैच की वीडियो भी मैंने अपलोड की है उसे भी सभी अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना, सोशल मीडिया अकाउंट्स में शेयर कर देना, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी पता चल सके कि ये न्यू डेट्स और बदली गई हैं, ठीक है, मॉडिफिकेशन जो है की गई हैं कुछ एग्ज़ाम में, ठीक है दोस्तों। और RUSA HP OLD BATCH वाले तो ज़रूर शेयर करना, ठीक है, क्योंकि आपको बहुत <laughs> बहुत साल यहाँ पे हो गए हैं अभी, तो आप ज़रूर शेयर करना, कहीं ऐसा ना हो कि आपका एग्ज़ाम ये निकल जाए। आप सोचो कि उस दिन होगा, बट ये एग्ज़ाम अभी पोस्टपोन कर दिया है। पोस्टपोन यानी कि न्यू डेट इसकी बदल दी गई है, जो पहले वाली डेट्स थी वो बदल दी गई हैं अभी, और न्यू डेट्स जो हैं इसकी आ गई हैं, ठीक है। तो आप बता देना। आगे बात करें पॉलिटिकल साइंस का भी चेंज है, मॉडर्न इंडियन पॉलिटिकल थॉट, ये भी 24 अक्टूबर को था, अभी होगा 23 नवंबर को शाम के टाइम में। हिंदी का भी चेंज है, निबंध आबम गद्य साहित्य, ये भी 24 अक्टूबर को था शाम के टाइम में, अब होगा 23 नवंबर को शाम के टाइम में। आगे बात करें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ये मेजर सब्जेक्ट है। सोशल वेलफेयर एडमिनिस्ट्रेशन, ये भी आपका 24 अक्टूबर को था पहले, अब हो गया है 23 नवंबर को दोस्तों। आगे है फिजिकल एजुकेशन, सोशियोलॉजी और कंप्यूटर साइंस। तो आप इन सभी का जो है संस्कृत से लेकर कंप्यूटर साइंस तक के जितने भी ये बीच में हैं और इनको मिला के including Sanskrit and computer science, इन सभी का जो है अभी एग्ज़ाम होगा 23 नवंबर को। और एक और बात यहाँ पे ध्यान रख लेना कि आप जो है अपने कोड चेक कर लेना, ठीक है। सब्जेक्ट कोड यहाँ पे दिए गए हैं, ये आप चेक कर लेना दोस्तों। और बाकी DATESHEET जो है वही सेम रहेगी, और अगर कोई इसमें चेंजेस अब दोबारा ये करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा, अगर यही रहेगी तो अभी तो फ़िलहाल यही है न्यू डेट्स, ठीक है दोस्तों। अभी न्यू डेट्स फ़िलहाल के लिए यही हैं, अभी इन्होंने ये बता दिया है, और बाकी DATESHEET आपकी सेम रहेगी। तो इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के साथ, ठीक है। मुझे अच्छा लगेगा आप शेयर करोगे सभी के साथ तो, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर तो आप कर ही दोगे, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.